तो ये अभी हमने बात किखी लेट मिशीन के पार्ट सोरू का फंक्शन तो इस समय हम बख़े हैं आल गेर हैट लेट मिशीन क्यों का आगया क्यों ही इसके अंदर जो हैट स्टॉप है इसमें जो प्रांस मिशीन का सिस्टम है वो विद्धा हलब ऑफ गेड़ है इसलिए इसको आल गेर लेट मिशीन का नाम दिया गए ये किरलॉसकर जो इसका बनाने वाला मैनुफेक्चरा है किरलॉसकर कमपनी है तो ये जो मिशीन है ये हैवी जूटी लेट मिशीन के अंदर काउंट होती है तो भी इसके अंदर जो कपेस्टी है वो लगबक 10 फुट लंबी जॉब को ये ऑपरेशन कर सकती है तो सबसे पहले ये आप देख रहे हैं ये पार्ट जैसे हमारा शरीर के उपर हमारा सबसे उपर हैड होता है तो इसी परकार से ये मशीन का हैड है और इसको हमने यहां शो किया है इसको आप भी डइयाग्राम बनाते जाएंगे यह है head stroke this is head stroke complete इस portion को क्या बोलेंगे head stroke और इस head stroke में gear की जो है वो आपना transmission system है speed का transmission system है और आपका जो threading cutting का है उसका log table है और यह सब पूसी के भी लीवर ठीक है और यह जो है यह इसका on off है और यह coolant है coolant अर्थाद water की जब हम job को machining करने है उसको थंडा करने के लिए coolant के हो सकता रहती है तो यह head stroke के जो है कुछ पार्ड है जो आपको मैं दिखा रहा हूँ और इसमें यह जो लीवर है वो right hand यह left hand जब हमें motion feed देनी है उस purpose के लिए इसका प्रियोग करने है यह right hand यह left hand threader cutting करना तब भी इसकी regulation को change करने के लिए इन दिवर्स कप्र ही हो किया जाता है तो इसके पस्चाथ head stroke के साथ ही बिलकुल यह जुड़ा हुआ पार्ट है इसको बोलते है spindle यह अंदर spindle जो है यह gear के साथ attachment है और इसके spindle के बिलकुल आगे जो है आप देख रहे हैं फोर्जा चक फोर्जा चक वान टू त्री फोर इसके फोर्जा हैं इसलिए इसको फोर्जा चक बोलते हैं और इसमें जो है हम किसी भी प्रकार से round shape में हो irregular हो eccentric हो कैसी भी जो है उसको हम इसमें clamp कर सकते हैं और इसके इलावा इसमें जैसे ही यह capacity मान लो 12 इंच कर्याड आया है तो यह जो जाज है इसको और open खोला जा सकता है कम से कम 3-3 इंच जो है यह बाहर आ जाएंगे यह आपको हम दिखा दें इसको अगर हम ऐसा गुमाते हैं तो यह जाज अभी तो यहाँ तक खुले हैं तो इसको आप operate करेंगे लगबग यह 3 इंच जो है एधे एक जोब है जो इसका size मान लो 12 इंच था वो इसमें clamp हो सकती थी परन्तु जैसे ही हम इसको और बाहर लेंगे तो इसमें कम से कम 15, 16, 17, 18 इंच की जोब जो है इसी तरह इसके जो अपोजिट है यह इसका मान लोग अपोजिट है इस जाग को भी हम इसी तरह operate करेंगे तो यह चक का प्रियोग करना है कि हम इसमें इतनी तो हम थे headstock के बाद अगला जो step था spindles और spindle के साथ attachment थी किसकी चक कोर्जा चक और जिसके बारे में हम बता रहे थे कि इसको कैसे operate करते है तो यह जो है इसका inner setting होती है यह outer setting यह outer setting है inner setting जो है इनको again सीधा करके हम use करते है तो यह स्थिती तब होती है जब हमें बड़ी जोब इसके अंदर clamp करनी है जब बड़ी जोब clamp करनी है तो हमें इसको उल्टा करके अब जा इसके अंदर डाले हुए और जब अपना छोटी जोब है तो वो भी आपको समझा दूँ इसको ऐसे फोड़ा साफ कर लेते हैं तांकि इसमें कोई चिप्स बगरा हो तो वो साफ हो जाए यह देखो यह तरीका यह अब सीधा जा है और जो आपको पहले हमने दिखाया वो उल्टा जवब था सीधे जवब से छोटी जोब जो जितना इसका साइज है मैकसिमम माझ लो यह 12 इंच का है तो 12 इंच की जोब 12 इंच से लगब क्योंकि इसको इसके अंदर क्लैम पॉने के लिए भी चाहिए तो 10 इंच 11 इंच तक की जोब जो है यहां आ सकती है प्रंतु जब जोब बड़ी है हमारी 12 इंच से ज़्यादा है 16 इंच है 16 इंच है तब हम ये परसेस अड़ाप्ट करेंगे जोब को उल्टा करेंगे और ये जो स्लॉट है इन में जो जॉब है इसमें फस जाती है ऐसे एक्जाम्पल में आपको जोब दिखाऊं को कि ये जोब है ये स्माल जोब के अंदर आएगी जोबी राइट जो जवा थो है उनके अंदर क्लैंप हो जाएगी अब बड़ी पीस देखो आप ये अब बड़ी जोब के लिए ही इसमें क्लैंप होगा कि इसमें हमें इसको बाहर लेकर आना पड़ेगा ये देखो ये जो चक के जो जागर है इसको उलता करेंगे तो ही इसको क्लैंप करेगा करें इसको क्लैंप लिखा देगा है यह सारे बदले जाएंगे हम क्लैम्प करेंगे तो कि बेसिकली जोग को सेंटर में करना ही लेथ मेशीन का सबसे बहला स्टेप जोग को बांगना आपको आना चाहिए करके इसमें हमने जोग को बांध लिया तो यह चक का वर करने का तरीका ठीक है और यह इसका है चक है और इसको यूज करते समय कई बार जो है स्टूडेंट एक चीज भूल जाते हैं कि बीच में हैंडल ठोड़ देते हैं ऐसे ही है और जैसे इसको मचीन को आउन करेंगे तुरंत यह निकल करके चोट माल सकता है तो कभी भी ऐसे जलती भी करेंगे जैसे ही काम किया और इसको हटा करके दूर रख दिया राइट चलो तो इसके बाद नेक्स्ट जो है इसके बिलकुल इनी साथ में इसको बोलते हैं इसको बेड बोलते हैं जिसके उपर की यह पूरा कैरिज जो आपर करता है जिसमें टूल जो है आगे पीछे होता है क्रॉस स्लाइड में हैंड स्लाइड में तो इस पूरे पोर्शन को क्या हो यह आपका टूल पोस्ट इस तूल पोस्ट इसके अंदर फोर एजो है वह बहुत किये जा सकते हैं वांटू थी और चार टूल एक टाइम में यूज कर सकते यह जैसे अपना टूल पोस्ट और इसी तरह इसमें एक और दो टूल वहां भी आप फिट कर सकते हैं, चारो दो छे, तो वो भी टूल पोस्ट है, और इसी परकार इसके बिलकुल निचे जो है, ये, this is compound slide, ये जो portion है, जो cross slide को जोड़ रहा है, तो इसको बोलते हैं, compound slide, this is tool post, right, और this is compound slide, फिर इसके बाद, ये आप देख रहे हैं, part, this is cross slide, जो cross कर रही है, बेट को crossing कर रही है, तो इसका नाम रखा है, cross slide, और इस सारे portion को जो है, carrying बोलते हैं, this is carrying, ये जितना भी है, इसके बाद, जो ये सामने वाला portion है, सामने वाला portion, इसको apron बोलते हैं, this is apron, apron, और apron में कहा है, ये hand slide है, this is hand slide, और इसके इलावा, ये half nut liver, ये यहाँ लिखा है, half nut liver, जब भी आम threading करते हैं, तब इस कपड़ियों करते हैं, ठीक है, half nut liver, और इसके इलावा, automatic feed देना होता है, तब भी इस कपड़ियों करते हैं, एक threading के लिए है, और एक automatic feed के लिए, तो ये portion हो गया, पूरा आपका, इसके बाद इदर आ रहा है, इसी बैट के, राइट साइड में, टेल स्ट्रॉक है, इसी टेल स्ट्रॉक, ये देखो, इसके अंदर जो है, रिवाल्विंग सेंटर फिट है, ये रिवाल्विंग सेंटर, इसका परपस, जो लॉंग जोब होती है, लगबक कोई पांच कुट, से फूट, साथ फूट, आठ फूट, नो फूट, जो ऐसे की मैंने बताया था, कि इस मशीन की कपैस्टी, दस फूट तक की है, तो लॉं आउटर के ऊपर टेपर होती है, और इसके इंटरनल टेपर होती है, तो ये आउटर और इंटरनल टेपर दोनों आपस में, जैसे ये प्रेस करते हैं, फिक्स हो जाती है, और इसकी सहता से जो है, हम जोब को इसमें फिक्स कर लेते हैं, ये जोब को स्पोर्ट भी करता है, और सासा जोब को घुमाने में भी सैता करता है इसकी लवा यहां पर हम डिल जब किसी जोब के अंदर डिल करना होगा है तो लोग ही हमाँ आपको दिला रहने इसको निकाल देंगे और ये डिल इसके अंदर फिट कर देंगे तो इसी को ऐजी प्रेस करेंगे तो ये अपना operation start कर देगा तो ये हो गया आपका tail stop इसके बाद ये है अमारा इसको बोज़ दें study rest this is study rest study rest अरधात ये job को rest भी करती है और उसको sport भी करती है जो बड़ी job होती है heavy duty तो उसको बीच में जो है ये तीनों जाज जो है उस shaft को सहारा देते है sport देते है और accurate भूमने के लिए उसको help करते है ये तीनों जो जाजा है इनको setting करके job के साथ sport किया जाता है और इस परकार से ये study जो है हमारे लंबी job में help करती है इसको बोलते है study rest तो इसमें भी दो परकार की study होती है इसको बोलते है fixed study एक जगा fix है ये जहां भी आप चाहोगे एक जगा fix हो जाएगी एक study होती है जो carriage के साथ जो है वो fix हो जाती है carriage के साथ रहती है और जैसे जैसे operation होता है job के ओपर वैसे वैसे साथ साथ sport भी करती है और उसको भूमने में भी help करती है तो यह हुए आप जाएगी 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 इसका हमने बनाया नहीं था के यह पोड़ा यह दिस पोर्शन इस टेपर टर्निंग अटेजमेंट यह पूरा जो आप देख रहे हैं एक spot जिसके अंदर angle के अंदर जो है यह अपना scale भी बना हुआ है और इसमें लिखा है 0 to कितना है यह 30 0 to 10 0 to 10 प्लस माइनस में डिग्री जो है यह टेपर कटिंग करता है तो इस परकार से यह टेपर टर्निंग अटेजमेंट इसके साथ यह भी एक्स्टा अटेजमेंट दी गई है और इसके लावा यह इस इस लीड सक्रूप इस इस लीड सक्रूप यह एकम थेड इसके ओपर कटे होते हैं जिसका की एंगल 29 डिगरी रहता है तो यह जो है थेड करने के लिए जब हम थ्रेट करते है एक में तब इसका प्रियोंग करते हैं तो इसको आम बोग जहें लिड सक्रूप और इसके इस इसलावा यह this rod white यह है फीड रॉट इस इस फीड रॉग यह आपकी फीड राढए कि रहाए देख रहें फीड रीड प्राइब और इसके बाद जो है यह आपका पुलेंड वंप है जिस पुलेंड वंप जब मशीनिंग हो रही होती है तो जौब और टूल टूल की सुरक्षा के लिए टूल ठंडा रहे तब हम पुलेंड का प्रियोग करते हैं और इसके लावा जो है वह आपके यह जो है और इसके तरह यह इसकी लेप्स है जिसके उपर की यह टिक हुई है मेशीन टीक है तो यह दो इसके आपको पता लगया पार्ट और इसके बारे में जा दें लेट का झो इंडस्टी के अंदर रोल एब बहुत ही एहम रोल है इसको लेट is the mother of industry इसको इसके द्वारा किये जाते हैं तो अब इससे हम कौन से पार्ट से क्या क्या करते हैं को आप कोई परोज हम रिपीट कर देते हैं इसके अंदर सारा गेर एटेचमेंट हैं स्पीड से रिलेटेड सारा फंक्चेन इसमेरा जो आपकी कोई भी साइज है उसको फोर्ज हुआ जो है वह डिफरिंट जो है डिजाइनिंग में कौनिकल स्केयर हेक्सार कोई भी जोब हो उसको वह क्लैंप करेगा इसके लवाज चक तो इसके अंदर वही जोब आएगी जो आल्रेड़ी मिशीन होती है तो इसमें फरक है फोर्जाचक में आप डिफरेंट जो है अपना जोब को रफ जोब को कलेंप कर सकते हैं और जो इसके इलावा जो फिनिस जोब है उसके लिए आपको ट्रू जाकी है सकता रहती है और डि फटा फटा आप जोब को सेंटर में करेंगे और अपरेशन करेंगे और उस जोब को त्यार कर लेंगे उसके बाद जो बैट की बाद है यह कास्ट आरेन का बना होता है और इसी के उपर जो है हमारा पूरा कैरिक जो है वो काम करता है पूरा कैरिक जो है दस मुन तक आगे बीचे होता है तो यह इसका बैड इसके बाद जो जो इसके साथ हैं यह सब्सक्राइब का अलग फंक्शन है कि जब जोब के उपर आपे टेपर करना होता है टेपर अपरेशन अभी आपने देखा था यहां पर और इधर इसके उपर डिगरी इसकाटी होती है तो हमें साइज के अनुसार फार्मूला है उसके अनुसार इस डिगरी को पहले कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद जैसे हम इसको सेट करेंगे फाइव डिगरी गरी सेवन डिगरी एट डिगरी जितना कैलकुलेश आएगा वहां इसको फिट करेंगे और उसके बाद जैसे उपरेशन करेंगे तो हमारा टेपर अपरेशन हो जाएगा और taper operation क्या होता है, एक ही axis में, किसी भी size का increase होना, यह decrease होना, उसको बोलते हैं taper operation, तो यह हो गया आपका compound slide, यह compound rest, इसके बाद cross slide, और cross slide जो है, वो job की जो facing करने का operation होता है, उसके लिए हम प्रियोग करते हैं, जो job है आपकी, as a example, जो, तो इसको हम जब job को सिधा करके इसको fix करेंगे, तो अब ही आप देख रहे हैं, कि इसकी cutting में, कुछ टेड़ा पन है, प्रॉपर नहीं है, facing करने की जुरूदा है, तब हम इसको यहाँ fix करेंगे, चारों, जो की सेता से, तो इसके प्रसाद job को facing करने के लिए आप किस का प्रियों करेंगे, उसके बाद हम next, जो आपका यह hand slide है, जो job है, इधर देखे, जो turning करनी है, जो की जो turning करनी है, उसके लिए हम hand slide का प्रियों करेंगे, यह देखो, बैड के उपर कैसे hand slide काम कर रही है, तो यह this action is turning operation, turning operation के बाद जो है, हमारा half net deliver की बात की लिए न, तो यह जब हम threading करते हैं, और उसकी हम threading set करके, उसको आप touch कर देते हैं, spindle के साथ, जो इस परकार से इसके अंदर clamp हो जाता है, और उसे अनुसार जो है, उस piece के उपर जो है, rings, rings जैजे पिच, उसके उपर cutting होती है, तो धिरे-धिरे जैसे हम deep करते हैं, तो उसमें threading operation बन जाता है, और इसके बाद टेस्टोक का मैंने बताई दिया पहले ही इसका purpose, sport करना और drilling करना, study का भी बता दिया, lead screw, cable मात्र, threading के लिए यूज होता है, ठीक है, तो इस परकार से ये आप एक बार पूरा, ये आपकी lathe machine है, और ये इसका, जो है, safety cover है, अधात, जब हम काम करते हैं, तो कोई, अगर बाइचास, कोई, जो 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 जो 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 इस परकार, इस machine के द्वारा जो है, हम facing, not करेंगे, facing, turning, और drilling, नर्लिंग, threading, taper turning, taper turning, step turning, boring, internal boring, और इसके इलावा, grooving, तो कहने का भाव ये है, कि इस machine से हम maximum operation कर सकते हैं, this is the mother of industry.